दोस्तों, Delhi में नई GOVERNMENT RECRUITMENT का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की वैकेंसियां हैं। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया इनकी शुरू हो चुकी है 4/5/2024 से और आवेदन करने की अंतिम तिथि 24/5/2024 है। सैलरी बिल्कुल अच्छी खासी आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी, एक लाख पच्चीस हजार रुपये पर मंथ या आप बोल सकते हैं 15 लाख रुपए पर ईयर आपको इसमें सैलरी मिलेगी। एप्लीकेशन फीस भी आपको यहाँ सामने दिखाई दे रही है। S C, S T, P W D को एक सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी और इनके अलावा जितनी भी अदर कैटेगरीज हैं उन्हें साढ़े सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। अपर एज लिमिट किसी पोस्ट के लिए 45 है, किसी के लिए 35 साल निर्धारित की गई है। सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई इनके ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन और ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से माध्यम से शेयर की जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से GOVERNMENT RECRUITMENT से जुड़ी अपडेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है। सैलरी जैसे मैंने आपको बताया था, एग्जीक्यूटिव एसोसिएट कंसल्टेंट को 10 लाख रुपए per annum, consultant executive consultant को 15 लाख रुपए पर एनम और एग्जीक्यूटिव सीनियर कंसल्टेंट को 25 लाख रुपए पर एनम, ये मैक्सिमम सीटीसी रहेगी इन कैंडिडेट्स के लिए। ये एप्लीकेशन फीस मैं आपको बता ही चुका हूं। अब ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ चलते हैं। India Post Payments Bank की तरफ से ये recruitment का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। I P P B online dot com ये ऑफिशियल वेबसाइट है। recruitment के सेक्शन पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करके आप इनके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। डिटेल्ड गाइडलाइंस कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है यहाँ क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करके हम इस प्रकार से ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। India Post Payment Bank की तरफ से recruitment का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है। 24/5/2024 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब पदों का विवरण देखिए। Executive associate consultant minimum age 22, maximum age 30 साल है। पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस 1 साल का, 28 वैकेंसी है, 13 अनरिजर्व्ड की, 2 ईडब्ल्यूएस की, 7 ओबीसी की, 4 एससी की, 2 एसटी की। एग्जीक्यूटिव कंसल्टेंट एज लिमिट 22 से 40 साल, 4 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। 21 वैकेंसी है, 10 अनरिजर्व, 2 ईडब्ल्यूएस, 5 ओबीसी, 3 एससी, 1 एसटी की। एग्जीक्यूटिव सीनियर कंसल्टेंट 22 से 45 साल आयु सीमा, कम से कम 6 साल का एक्सपीरियंस, 5 वैकेंसी है, 4 अनरिजर्व्ड की, 1 ओबीसी की। कुल 54 पदों के लिए recruitment का notification India Post Payment Bank की तरफ से जारी कर दिया गया है। अब बाइफर्केट कर दी गई हैं वैकेंसियां प्लेस ऑफ पोस्टिंग के अकॉर्डिंग। मैक्सिमम जो वैकेंसी है उनकी पोस्टिंग न्यू Delhi ही रहेगी, बाकी मुंबई और चेन्नई के लिए भी recruitment आई हुई है। मैक्सिमम की पोस्टिंग Delhi आपकी रहने वाली है। तो ये आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये पदों का विवरण है। जहाँ तक क्वालिफिकेशन की बात है, इनके लिए बी बीटेक कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रॉनिक्स में आपने कर रखी हो, या फिर master of computer application MCA आपने कर रखी हो कम से कम 3 साल की, और बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस या IT या इलेक्ट्रॉनिक्स में आपने कर रखी है। तो ये क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए।
जॉब डिस्क्रिप्शन दी गई है, जॉब डिस्क्रिप्शन आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। क्वालिफिकेशन, जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है सभी पदों के लिए बिल्कुल कॉमन यही क्वालिफिकेशन है, बी बीटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी में या इलेक्ट्रॉनिक्स में, या बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस में, आईटी में या इलेक्ट्रॉनिक्स में, या एमसीए कम से कम तीन साल वाली आपने कर रखी है। तो ये कॉमन क्वालिफिकेशन है। और जॉब प्रोफाइल वगैरह दिया गया है, एक्सपीरियंस वगैरह भी आपसे मांगा गया है, वो भी आप देख सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन के सेक्शन पे ही आपको देखने को मिल जाएगा। शुरू में आपका तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होगा, जिसे आगे दो साल और बढ़ाया जा सकता है। कुछ जनरल टर्म्स एंड कंडीशन है। सिलेक्शन प्रोसेस वैसे इंटरव्यू ही है, पर अगर बैंक चाहे तो आपका असेसमेंट ग्रुप डिस्कशन या ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से भी कर सकता है। वैसे इंटरव्यू के माध्यम से ही आपका यहाँ सिलेक्शन किया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी। ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।